मोदी जी के साथ तो उनको विश्यित राजय का दरजा से बार भी उऐसे कोंतरात्मा जैसे ही महाँ गडबंगर में पा्यच राइब कमी अभी पना काere पनागए Сам सब कोई उम्हें कोई ię।ay पचhtर साल बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने पूरवी क्षेत्री परशत की 26 वी बैठक में एक बाफिर से विशेस राज का दर्जा देने वाला मामला उठाया है नितीश कुमार के इस मांग पर जन्सुराज के सूतरधार प्रशांत किशोर ने कहा कि जब नरेंद्र मोदी के साथ थे तो एक बार गलिती से भी उनके मुह से विशेस राज का दर्जा दिये जाने की बात नहीं निकली महागड़मंदन में जाते ही करने लगे मांग मोदी जी के साथ थे तो उनको विशेस राज्य का दर्जा एक बार भी उनके मुह से गल्ती से भी नहीं निकला संसद में उनके जद्यू के नेता मोदी जी को महामानो बता रहे थे अंतरात्मा जैसे ही महागड़मंधन में आए अंतरात्मा का भी फिर से फाइंट्यूनिंग हो गया अब उनको विशेस राज्य का दर्जा दिखने लगा फिर भागेंगे भाजपा में तो फिर पहेंगे अगर विशेस राजी का दर्जा छोड़िये ना इसा कुन इसलिए उनको अपनी समझ नहीं लगी नितिश कुमार का उमर हो गया 75 साल से ज्यादा उनकी उम्र हो गई समाजिक राजनितिक तोर से घिर गए क्या बोल रहे हैं उनको खुद नहीं पता है बिदान सबाब में खड़े होकर जो उन्होंने वक्तव दिया पूरे देश में हसी के पात्र बने और पूरे बिहार के लोगों को सर्मसार किया फिर खड़े वो इतनी जो हुआ वो तो हुआ अगले दिन जो उन्होंने माफी तो उनके माफी मांगने के तरीके को देखिए उसमें भी उनको नहीं लग रहा है कि हस रहे हैं कि रो रहे हैं कि सही में दुखी है कि खुज रहे हैं कि बोलना कुछ चाहते हैं बोल कुछ और जाते हैं करना और चाहते कर कुछ और जाते हैं दिमाग इसलिए लोग का रहा या दिवाग स्थिर नहीं है वो घबराहत है जब आप अकले पड़ जाती है तो आपको इस तरह की घबराहत होने लगती है जब इन खिसक गया है उनको यह तो समझ है उलूल जलूल कुछ से कुछ बोलते रहते हैं कुछ उनका ज्यादा तर्द बयान आप सुनिये चोड़िय पे एक बार फिर राज्य को विशेद दर्जा देने की मांग की है जिसे लेकर अब राज्य की सियासत भी तेज हो गई है पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से अभिशे कुमार सिंग की रिपोर्ट